एके जी आप भी तो स्लेमेटी बने बाइते हैं हमें वो चाहिए जो नेता बन जाए ओके एके राशेद किसी का भी राजनीत में आना अच्छी चीजे बुरी बात नहीं है लेकिन अगर इन अभी नेताओं को नेता बनना है तो इनका शुद्धी करण होना चाहिए पहले इन करने की करते हैं उठाके देख लीजिए संसद में अटेंडेंस अपने छेत्र में अटेंडेंस तीसरा सबसे बड़ी बात पांच साल तक आदर्स चरित्र आदर्स पुर्शों की बात करने वाली भारती जंता पार्टी राम कृष्ण महारारा पता अब चुनावी नहीं पा देखिए जिन्दगी जंडवा फिर भी गमंडवा और इनका तनहा तनहा यहां पर जीना यह इनके प्रेक्टिकल लाइफ में हो रहा है एजड हो गया है फिल्म इंडस्ट्री में इनकी फिल्म चल नहीं रही है तो आपने भी देखी हुई है और गाना भी बड़ा सही साया अगर कोई एक्टर है तो पहले वो स्क्रीन टेस्ट देता है और डिशन देता है तब वो पास होता है तब उसे काम मिलता है और फिर वो स्टार्ट बनता है स्ट्रगल करते करते संखर्ष करते करते तो फिर उन्हीं स्टार्स को पॉलिटिक्स में एंट्री भी मिल जाती है साथ के साथ टिकेट भी मिल जाता है यहां भी ट्रेनिंग चलनी चाहिए यहां भ एक दुरंदर वक्ता RSS का बैक अप है इमेर्जेंसी ड्रग जैसे होस्पिटल में होता है न कि जब कहीं कुछ नहीं होता है तो चुनाव जीतना है तो ऐसे लोगों को ले आईए उसके पीछे रीजेन है कि उनकी जो है बॉंडिंग ऑल्रेडी जो है पब्लिक से होती है कवत पर ली बोल रही थी कि मैं ब्रच की गोपी रहना चाहती हूं आप इनसे जड़ा पूछिए कितनी बार 84 अगर आप गोपी हो तो कितनी बार 84 कोसी की परिक्रमा किया है और किसनी कितनी बार आपने हरे कृष्णा का नाम लिया है तीसरी चीज़ एक डायलोग बोलने के जीजिए ना यह संसद में जाते हैं ना यह अपने छेत्र में जाते हैं यह जा करके अपने वापस फिल्मी दुनिया अपने उन सारी चीजों में मस्त हो जाते हैं होता क्या है यह देखिए यह क्यों आते हैं जितने एक्टर आये हैं संघर्स किया अभी हमारे बीजेपी के चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए जो कि रोता हुआ चेहरा है अगर वो इतने चेलेंटेट हैं अपनी पार्टी खोलें आके 20 साल काम करें फिर देखें पब्लिक उनको किता करती है संघर्स करें तो आपकी बात को मैं इन्वर्स करने से क्यों वो डरते हैं क्यों एक ऐसे दिश्चित तौर पर उस पार्टी का जो प्लस है वो आपके साथ जाता है आज अगर मोदी जी की लोग पीरता इतनी बड़ी है आज भारती जंता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी राज्मीति पार्टी बनी है तो उसका प्लस उसके ब्रेक्टित के साथ जूड़ेगा किसी भी फिल्म स्टार को स्विकार करते हैं उनमें क्या देखते हैं उनके बात करने का तरिका डिंपल वाली हसी, माचो मस्कूलर स्टायल पहली बात हो चारो केटिगरी एक साथ स्विकार नहीं करते अच्छा, उर्मिला को अगर कोई स्विकार करेगा तो क्यों करेगा? उर्मिला को स्विकार क्यूं करेगा? तो उनके जो अंदभक्त हैं और जो भोली भाली जनता है वो एक बार को बहएक सकती है लेकिन जो semi-educated work है उसको अगर कोई रिजहाएगा पटाएगा जो असली शब्द है पटाएगा तो वो देंगे उसको vote लेकिन जो educated है जो निर्णे ले चुके हैं जिनोंने काम देखा है कि फिल्म स्टार को रिजहाने और पटाने के लिए लाए जाता है जाता है बहुत जल्दी उसमें रभी किशन जी राशित बोल ला हूं बहुत बहुत मुबारक बास सबसे पहले तो आप से ही समझना चाहूंगा गोरकपुर से चुनाव लड़ना है क्या बीज़पी के टि मिल जाएगा तो आप जीच जाएंगे यह हमेशा रहा देखो कॉंफिडेंस की हम लोग बहुत भड़ी से निकले ना तो हम लोग बहुत सरी ठीकी चीज है मिट्टी के घर से निकला हूं मिट्टी के घर से निकला अपने की इंडस्टी बना दी यहां 50,000 परिवार का चुल जलता है तो विजिन भी था इसी कॉंफिडेंस पर विजिन भी था भूश्पूरी इंडस्टी को बना दी आज कई लोग जी खा रहे हैं तो यहीं बिजिन लेके चले और अज रवी किशन एक ब्राइंड बना विजर को गॉट पार अज़ा रवी किशन जी और मैं पनी टी स्टेट का नाम आपने रोशन किया है आपके संघर्श की मैं बहुत कायल हूँ बहुत तारीव भी करता हूँ और आपने वाकई बहुत आगे बलचर करके हिस्सा लिया है समाज के लिए भी फिल्मी जगत के लिए भी ये बता दीजे चुनाओं में भी आप कहेंगे बना दिया अभी चुनाओं बाते बहुत सरी सीरेश्टी एं कंखीर मुत्ते हैं बहुत सरी चीजें अपने गाउद की बाते हैं जो हम उसी में परवरिश हुई हमारी उनकी तमस्याओं को जानते हैं तो इक डेफिनिटली हम नहीं लेकिन एक सेंसिटिव पेश का नागरिक जो इमोशन लेके भी चल रहा है देश के ताथ तो अलगी चीज होगी तब रवी कृष्ण जी एक और बात है आज मैं डिबेट कर रहा हूं और हमारे डिबेट का टॉपिक है कि फिल्मी चेहरे क्या वोट को भी कनवर्च करते हैं क्योंकि तालियां बटोते हैं भीड बट करते हैं इसी देश में रहते हैं कोई आसमान से नहीं गिरते ही लोग अंकिरिक्त नहीं रहते हैं यह बड़े अच्छे लोग हैं इन लोग फिल्माले हैं जो देश को इतने रूल भानिभा के ना मैंसूस करने लगते हैं अच्छा अच्छा फिल्म कर चुका हूं अच्छा वी मैं नहाज ते उतर रहा हूं आपसे फिर बात करूँगा यह हो आ अच्छी चीज़े बुरी बात नहीं है लेकिन अगर इन अभी नेता हों को नेता बनना है तो इनका शुद्धी करण होना चाहिए पहले इनको तपाना चाहिए ताकि वो नेता बने अहां होता क्या है यहां पर इनका बने कीया अच्छी चाहिए यहां पर आते हैं यह काम करने की एक्टिंग करते हैं उठाके देख लीजे संसद में अटेंडेंस अपने छेतर में अटेंडेंस तीसरा सबसे बड़ी बात पाच साल तक आदर्स चरित्र आदर्स पुरुषों की बात करने वाली भारती जंता पार्टी राम कृष्ण महारारा पता अब चुनावी नहीं यह पार करने के लिए यह ग्लैमरस वर्ड इन लोगों का यह सहरा ले रही है सारे मर्यादाएं भूल गई और आरसस के लिए भी यह चीज चौथी चीज यह सेलिब्रेटी देखिए जिंद सब्सक्राइब करने कर रहा है बहुत लोग कोशिस किये ने वही बातों में भी कर रहा हूं कि मोदी जी संघर्स करके आया सेलिविटी बने हैं और एके जी चो कह रहें ते ना सुद्धी करन होना चाहिए बिलकूल उनका सुद्धी कर रहाँ करती है एके जी आप बी तो स्लेमींटी बने वाइते हैं और जंता आपका ओपिंए जोलेंगे 10 सेकंड के सूलिजे